नमस्कार दोस्तों, Yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा खासकर उन दोस्तों को जो अभी इस फील्ड में नए हैं और जिन्हें काफ़ी परेशानी आती है स्टोरेज टाइप जो गीजर होते हैं उनके कनेक्शनों को करने में। दोस्तों मैं आज आपको विस्तार से इसके वो सभी कनेक्शन बताऊंगा जिसके बाद आप आसानी से इसके कनेक्शन कभी नहीं भूलेंगे और आसानी से ही कर पाएंगे। ये कनेक्शन आपको इंस्टेंट टाइप गीज़र में मिल जाएंगे और स्टोरेज टाइप गीज़र में भी आपको मिल जाएंगे। हाँ, आजकल कुछ नए कंपोनेंट आ चुके हैं इन गीज़रों में, यानी कि जो थर्मोस्टेट होता है, इसमें जो थर्मोस्टेट है वो एक लंबी रोड वाले थर्मोस्टेट होते हैं, लगभग यही थर्मोस्टेट आपको मिलेंगे स्टोरेज टाइप गैस गीज़रों में। हाँ, कुछ नया मॉडर्न रूप आ गया है, उनका भी मैं आगे विस्तार से एक वीडियो बनाऊंगा। लेकिन जो है थर्मोस्टेट आप देख रहे हैं दो थर्मोस्टेट, किसी में एक होता है किसी में दो होते हैं। मैं आप आज इन दोनों थर्मोस्टेट कनेक्शन आप कैसे करेंगे वो बताऊंगा। ये एक लंबी स्ट्रिप टाइप होते हैं, जो एक स्ट्रिप होती है पीतल के खोल में बंद, वो हमारे गीज़र को अपने निर्धारित तापमान पर पहुंचने के बाद इसे ऑटो कट कर देते हैं। लेकिन कई बार संशय होता है कि ये दो थर्मोस्टेट क्यों हैं। दोस्तों दो थर्मोस्टेट इसलिए होते हैं, कई बार हमारा एक थर्मोस्टेट फेल हो जाता है तो दूसरा थर्मोस्टेट उसकी जगह वो काम करता है, ताकि हमारा इस स्टोरेज टाइप टैंक का कोई नुकसान ना हो ओवर टेम्परेचर होने के बाद। तो शुरू करते हैं। अभी आप देखिए एक थर्मोस्टेट पर मैंने वायर पर हाथ लगाया हुआ है। दोस्तों ये इसकी मेन वायर है, यानी कि जो हमारी हम सॉकेट से वायर लगाते हैं वो हम थर्मोस्टेट के एक पॉइंट पर देंगे और आपको ज़्यादातर फेस ही देना चाहिए, ये बात आप हमेशा ध्यान रखिए। आप थर्मोस्टेट में फेस ही देंगे, फेस को ही वो थर्मोस्टेट कंट्रोल करेगा, यानी कि ऑटो कट होने पर वो फेस को ही डिस्कनेक्ट करेगा हमारे इस रोड में जाने से। तो आपको जो फेस लाल रंग की वायर है वो देनी है थर्मोस्टेट पर, और जो न्यूट्रल वायर होती है दोस्तों वो आपको सीधा हमारे इमर्शन रोड पर दे देना है। जो दूसरा पॉइंट है वो मैं आपको दिखाऊंगा अभी आगे। तो हमने फेस की वायर को एक थर्मोस्टेट के एक पॉइंट पर दे दिया और जो न्यूट्रल है दोस्तों वो आपको इस पॉइंट पर देना होता है, जो मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ। सीधे ही इसको आप इस पॉइंट पर दे दीजिए। इंडिकेटर कनेक्शन भी मैं आपको बताऊंगा। अब एक फेस पर, एक फेस को हमने थर्मोस्टेट के एक पॉइंट पर दे दिया है, वो उसके दूसरे सिरे से निकल जाएगा और दूसरे थर्मोस्टेट में इंटर कर जाएगा, जैसा कि मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ। और उस दूसरे थर्मोस्टेट से वो फिर तार निकलकर सीधे हमारी कनेक्टिंग यानी कि इमर्शन रोड पर चली जाती है। तो ये एक थर्मोस्टेटिक कनेक्शन होते हैं एक इमर्शन रोड के पॉइंट पर जाने तक। इसमें दो इंडिकेटर होते हैं दोस्तों। एक जो इंडिकेटर होता है कट ऑफ का, वो सीधा आप राड के दोनों पॉइंटों पर लगा दीजिए। इसमें आपको कुछ नहीं करना है, राड के दोनों पॉइंटों पर हरे वाला इंडिकेटर लगा दीजिए। जब भी राड की सप्लाई ऑफ होगी तो वो इंडिकेटर ऑफ होगा, और जब भी राड की सप्लाई ऑन होगी तो वो इंडिकेटर ऑन होगा।
और जो दूसरा इंडिकेटर होता है दोस्तों, लाल रंग वाला इंडिकेटर जो दिखाता है कि हमारे gas Geyser में सप्लाई है, उसकी एक तार आपको जहां हमने थर्मोस्टेट की पहली वायर दी थी फेस वहां दीजिए, और एक तार हमेशा इमर्शन रोड की न्यूट्रल पर दीजिए, जो नीले रंग की वायर मैंने आपको दिखाई थी। तो हमने यहाँ पर फेस दे दिया, इसमें यहाँ से वो फेस निकला, उसके बाद दूसरे थर्मोस्टेट में वो फेस इंटर कर गया, जो आप देख रहे हैं एक तार थोड़ा छोटा सी ब्लैक रंग का, ये यहाँ से इंटर कर गया इस दूसरे थर्मोस्टेट में, और यहाँ से वो निकलकर सीधा हमारा इस इमर्शन रोड के एक पॉइंट पर चला गया, जो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो ये एक वायरिंग होगी हमारी थर्मोस्टेट की। थर्मोस्टेट हमेशा सीरीज में काम करता है दोस्तों, आपको ध्यान रखना है। थर्मोस्टेट में एक ही तार जाएगी और एक ही तार आगे निकलेगी। दूसरी इमर्शन रोड के पॉइंट पर हमने न्यूट्रल को दिया, जैसे मैं आपको दिखा रहा था। इंडिकेटर का जो वायरिंग है वो मैं फिर आपको बता देता हूँ दोबारा से। जो हरे रंग वाला इंडिकेटर है वो उसकी दोनों तारें आपको कनेक्टिंग रोड के दोनों पॉइंटों पर दे देनी है, जैसा मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ। जो लाल रंग की तारें दिखा रहा हूँ ना, ये दोनों हरे रंग की इंडिकेटर की वायर है, सीधा हमें इसे कनेक्टिंग रोड के दोनों पॉइंटों पर दे देना है। ये राड के साथ ऑन ऑफ होगी, यानी कि राड जब चलेगी तो ये इंडिकेटर ऑन होगा, राड जब ऑफ होगी तो ये इंडिकेटर ऑफ होगा। जो लाल रंग का इंडिकेटर होता है दोस्तों, ये हरे रंग का इंडिकेटर मैंने आपको दिखाया, जो लाल रंग का इंडिकेटर होता है उसकी एक वायर आपको थर्मोस्टेट के पहले पॉइंट पर देनी है, जहां हमने हमारी मेन वायरिंग की एक तार इंटर की है, यानी कि फेस में, और एक आपको न्यूट्रल पर दे देनी है, चाहे वो आप हमारा इमर्शन रोड का जो पॉइंट है जिस पर हमने न्यूट्रल दी है उस पर दे सकते हैं। तो ये बिल्कुल आसान कनेक्शन होते हैं और आप आसानी से कर पाएंगे। विशेषकर हम कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं दोस्तों कि दो थर्मोस्टेट हैं, लेकिन दोनों थर्मोस्टेट का काम एक ही है। यहाँ से हमने फेस दिया, इस पॉइंट से ये फेस निकल गया जो दूसरे थर्मोस्टेट का दूसरा सिरा है, और सीधा कनेक्टिंग रोड पर चला गया। थर्मोस्टेट का काम यही होता है कि वो जो तापमान हमने सेट किया है, यानी कि पैंसठ से सत्तर डिग्री के आसपास, उस पर आने के बाद ये हमारे गीज़र की जो राड है उसको कट ऑफ कर देता है, उसकी सप्लाई को। आसानी से आप ये कनेक्शन कर पाएंगे। इस विषय पर विस्तार से एक वीडियो भी है, आप देख सकते हैं। और भी कोई अगर प्रॉब्लम आपको क्रिएट होती है इन गैस गीजर कनेक्शनों में तो आप मेरे को पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। और आपको कभी भी gas geyser repair, जो इलेक्ट्रिक गीजर उसे रिपेयर करने जाना है तो आप उसकी वायरिंग का एक फ़ोटो खींच लीजिए दोस्तों पहले, फिर आपको आसानी हो जाएगी। अगर कोई वायर मिस यूज हो जाती है या मिस हो जाती है तो आप उसे दोबारा से ठीक कर पाएंगे। कोशिश थी नए दोस्तों के लिए एक ऐसा वीडियो बनाने की जिससे कि वो दो थर्मोस्टेट कनेक्शनों को आपस में जान सके। वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा। जो दोस्त नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद दोस्तों।